Hello everyone, welcome to Mothers World. बच्चों के ग्रोथ प्रॉपर होने के लिए, उनके बोन स्ट्रांग रहने के लिए और हेल्दी टीथ के लिए जो भी required calcium, proteins, vitamin D, carbohydrate, ये जो सारे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशन है वो सारे दूध में पाए जाते हैं। इसीलिए दूध जो है वो बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। बच्चों को डेली बेसिस पे दूध पीने के लिए देना बहुत ज़रूरी है ताकि ये जो सारे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशन है वो बच्चों को मिल सके। बट जो दूध का सिलेक्शन हमने अपने बच्चों के लिए किया है, क्या वो सिलेक्शन सही है, क्या सही दूध हम अपने बच्चों को दे रहे हैं, इसका भी नॉलेज एज अ पेरेंट्स हमें होना बहुत ज़रूरी है। दूध की रिगार्डिंग पहले से ही मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो पोस्ट किया हुआ है जहाँ पे मैंने raw milk and packet milk ये दोनों मिल्क के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन शेयर की है, तो वो भी वीडियो आप ज़रूर देखिए। उस वीडियो की लिंक आपको ऊपर आई सेक्शन में या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Packet Milk के बारे में detail information, because packet milk में भी दो टाइप्स आते हैं, एक नॉर्मल जो पाउच Packet Milk आता है और सेकंड रहता है टेट्रा मिल्क। अभी इन दोनों दूध में कौन से मिल्क बच्चों के लिए बेस्ट है ये हम आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद नीचे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिसकी वजह से जो भी अपकमिंग लेटेस्ट वीडियोस है उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Pouch milk and tetra milk, इन दोनों मिल्क का कंपैरिजन हम सिक्स पॉइंट वाइज करके देखने वाले हैं। फर्स्ट पॉइंट है प्रोडक्ट पैकेजिंग, सेकंड पॉइंट है अडल्ट्रेशन, थर्ड पॉइंट है प्रोडक्ट लाइफ, फोर्थ पॉइंट है time saving factor, fifth point है quality of milk and last point है प्राइस। सो ये सिक्स पॉइंट है जिसके थ्रू हम दोनों मिल्क को जो है वो कंपेयर करके देखेंगे। पाउच मिल्क की जो पैकेजिंग होती है वो पॉलीथीन प्लास्टिक की होती है और पॉलीथीन प्लास्टिक में बीपीए केमिकल का यूज़ किया रहता है। अभी ये जो बीपीए केमिकल है ये ह्यूमन बॉडी के लिए बहुत हार्मफुल रहता है। बहुत सारी बीमारियों का रीज़न बीपीए केमिकल होता है और ऐसा प्लास्टिक जिसमें बीपीए केमिकल का यूज़ किया हो, अगर ऐसा प्लास्टिक सनलाइट के कांटेक्ट में आता है तो उसमें जो भी बीपीए केमिकल्स होता है वो धीरे-धीरे रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाता है और वो आके दूध में मिक्स हो जाता है। और ऐसा दूध जिसमें बीपीए केमिकल मिक्स हुआ है, अगर ऐसा दूध हम लॉन्ग टर्म बेसिस पे अगर कंज्यूम करते हैं तो फ्यूचर में हमें बहुत सारी बीमारियों को फेस करना पड़ सकता है। यानी कि पैकेजिंग वाइज जो है बीपीए केमिकल के चांसेस Packet Milk में ज़्यादा होते हैं।
अगर टेट्रा पैक हम देखते हैं तो टेट्रा पैक की जो पैकेजिंग रहती है वो कार्डबोर्ड की रहती है, यानी कि वहाँ पे पेपर यूज़ किया रहता है, यानी कि उसमें कोई भी केमिकल नहीं रहता है। सेकंड थिंग, टेट्रा पैक जो है उसके लिए जो कार्डबोर्ड यूज़ किया जाता है वो थिक रहता है। Seven layers of packaging Tetra milk की होती है, जिसकी वजह से टेट्रा पैक में जो भी मिल्क है वो डायरेक्टली एयर, लाइट, सन इसके कांटेक्ट में नहीं आता है और दूध जो है वो फ्रेश रहता है। So packaging wise Tetra milk को प्लस पॉइंट मिलता है। सेकेंड पॉइंट है अडल्ट्रेशन यानी कि मिलावट। अराउंड 65% ऑफ मिल्क जो इंडिया में सेल किया जाता है वो F S S A I यानी कि food safety and standard authority of India ने जो भी दूध के रिगार्डिंग, दूध की क्वालिटी के रिगार्डिंग जो भी रूल्स बताया है वो फॉलो नहीं करता है, यानी कि अराउंड 65% ऑफ मिल्क जो इंडिया में बेचा जाता है उसमें अडल्ट्रेशन किया रहता है। और जो Packet Milk रहता है उसकी पैकेजिंग एक तो प्लास्टिक की होती है, सॉफ्ट होती है, उसमें इजीली इंजेक्शन वगैरह देके उसमें अडल्ट्रेशन किया जाता है। अपने न्यूज़ पे केसेस भी बहुत सारे देखे होंगे कि जो प्लास्टिक पाउच मिल्क है उसमें इजीली अडल्ट्रेशन के चांसेस है और बहुत सारे केसेस हो चुके हैं। इजीली वो पैकेट जो है वो सील कर सकते हैं। बट जो टेट्रा मिल्क है उसकी जो पैकेजिंग रहती है वो सील पैक रहती है, उसका जो मटेरियल जो है कार्डबोर्ड है वो हार्ड रहता है, सेवन लेयर्स का होता है, जिसकी वजह से टेट्रा पैक में इंजेक्शन की सुई भी नहीं लग सकती। सो अडल्ट्रेशन वाइज भी अगर आप देखेंगे तो टेट्रा मिल्क बेस्ट है, because अभी तक टेट्रा पैक में अडल्ट्रेशन के केसेस सामने नहीं आए हैं, तो उसमें चांसेस ना के बराबर है। थर्ड पॉइंट है प्रोडक्ट लाइफ। अभी जो प्लास्टिक पाउच मिल्क है वो परचेस करने के बाद फर्स्ट तो उस मिल्क को हमें पूरी तरह बॉईल करना रहता है। बॉईल करने के बाद भी वो मिल्क हम maximum three to four hours he without fridge रख सकते हैं। उसके बाद जैसे जैसे वो मिल्क एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आ जाता है, एयर लाइट जैसे उसके कांटेक्ट में आ जाता है, वो मिल्क स्पॉइल होना स्टार्ट हो जाता है। बट जो टेट्रा मिल्क रहता है उसकी जो लाइफ शेल्फ है वो 180 डेज़ विदाउट फ्रिज है। हाँ, टेट्रा मिल्क हम विदाउट फ्रिज 180 डेज़ रख सकते हैं। अभी टेट्रा मिल्क जो है वो विदाउट फ्रिज हम रख सकते हैं ताकि उसमें केमिकल मिक्स किए रहते हैं। ऐसे बहुत लोगों को ऐसे लगता है, बट ऐसा कुछ नहीं है। टेट्रा मिल्क विदाउट फ्रिज रह सकता है because टेट्रा मिल्क में जो भी मिल्क है उसको यू एच टी यानी कि अल्ट्रा हीट टेक्निक इस ट्रीटमेंट के द्वारा स्टरीलाइज किया रहता है, बॉईल किया हुआ रहता है, जिसकी वजह से उस दूध में जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, बैक्टीरिया है, वो पूरी तरह नष्ट हो जाता है, किल हो जाता है, जिसकी वजह से टेट्रा पैक का जो मिल्क है वो 180 डेज़ तक विदाउट फ्रिज रह सकता है। और साथ ही उसकी जो पैकेजिंग है जो सेवन लेयर्स की होती है, जिसकी वजह से उस मिल्क का एयर, लाइट, सन से सनलाइट से कांटेक्ट नहीं आता है, जिसकी वजह से उसकी जो लाइफ शेल्फ है वो ज़्यादा होती है। सो प्रोडक्ट लाइफ वाइज भी अगर हम देखेंगे तो टेट्रा मिल्क को प्लस पॉइंट जाता है। फोर्थ पॉइंट है टाइम सेविंग फैक्टर। जैसे मैंने आपको बताया, जो Packet Milk रहता है उसको हम डायरेक्टली कंज्यूम नहीं कर सकते हैं, उसको फर्स्ट बॉईल करना ही पड़ता है, उसके बाद ही उसको हम यूज़ कर सकते हैं। बट जो टेट्रा मिल्क है जो पहले से ही यू एस टी ट्रीटमेंट द्वारा बॉईल किया हुआ रहता है, जिसकी वजह से टेट्रा मिल्क हम डायरेक्टली कंज्यूम कर सकते हैं, चाहे बच्चों को देना हो या फिर चाय में यूज़ करना हो, टी के लिए अगर मिल्क यूज़ करना हो, हम वो मिल्क डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, जिसकी वजह से हमारा टाइम जो है वो सेव हो जाता है। So time saving factor wise भी टेट्रा मिल्क को प्लस पॉइंट मिलता है। फिफ्थ पॉइंट है quality of milk, most important. अगर आप दोनों भी मिल्क को कंपेयर करके देखेंगे, जो कंसिस्टेंसी जो है मिल्क की, वो Packet Milk की थीन होती है, पतला होता है वो दूध, बट जो टेट्रा मिल्क होता है वो ठीक रहता है, गाढ़ा रहता है। अगर आप दोनों की अगर मलाई भी देखोगे जो दूध के ऊपर आती है वो भी कंपेयर करोगे तो compare to packet milk Tetra milk की जो मलाई होती है वो ज़्यादा होती है, यानी कि क्वालिटी वाइज भी टेट्रा मिल्क को प्लस पॉइंट मिलता है। लास्ट पॉइंट है प्राइस। सिर्फ यही एक पॉइंट है जो टेट्रा मिल्क के लिए माइनस पॉइंट है, बिकॉज टेट्रा पैक की जो प्राइस है वो नॉर्मल पाउच मिल्क से ज़्यादा है। अराउंड सिक्सटी टू सेवेंटी रुपीज़ के रेंज में टेट्रा मिल्क मार्केट में सेल किया जाता है। मगर आप चाहते हो कि आप आपके बच्चों को ऐसा मिल्क दो जिसकी प्रोडक्ट पैकेजिंग विदाउट केमिकल हो, जिसमें अडल्ट्रेशन ना किया हो, या फिर ऐसा मिल्क जिसकी क्वालिटी अच्छी हो, टाइम सेविंग फैक्टर भी जिसमें इंक्लूड हो, या फिर जिसकी लाइफ शेल्फ भी है वो भी ज़्यादा हो, आप इजीली ट्रैवल के लिए भी वो मिल्क कैरी कर सकते हो। अगर ऐसा मिल्क आप चाहते हो तो आप ज़रूर टेट्रा मिल्क को प्रेफर कर सकते हो। मैं खुद पर्सनली अपनी डॉटर के लिए टेट्रा मिल्क को यूज़ करती हूँ। तो ये थी सारी information normal plastic pouch milk के बारे में एंड टेट्रा मिल्क के बारे में। अगर ये इस वीडियो की जो इन्फॉर्मेशन है आपको यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। आपके कुछ क्वेरीज रहेंगे, सजेशन रहेंगे तो वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए। सेकेंड थिंग, ये जो वीडियो है वो और भी पेरेंट के साथ आप शेयर कर दीजिए, यानी कि उनको भी दूध के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और आपके फैमिली का ख्याल रखिए। धन्यवाद।